अभिमन्यु सिंह चौधरी वेलफेयर ट्रस्ट के तत्वाधान में राहुल गांधी अन्नदान योजना।
आज प्रदेश की कमेटी आई थी जिला अध्यक्ष के द्वारा जो यहाँ टीम का विस्तार किया गया है, उससे आज हमारी पहली हम लोगों का इंटरेक्शन था। और विशेष तौर पर आज हम लोग प्रदेश स्तर पे हम लोग सदस्यता अभियान का शुभारंभ कर रहे हैं। तो उसकी शुरुआत यहीं से की गई है और कई दिशा निर्देश यहाँ से जारी की गए हैं, प्रभारियों की भी नियुक्ति की गई है यहाँ से। और कुछ सवाल ऐसे थे जो चित्रांशों को लेकर उठे, जैसे रोजगार को लेकर के बातें उठी कि कैसे जो हमारे आज हम लोग सरकार से उपेक्षित हैं और रोज़गार का अभाव झेल रहे हैं, इस पर चर्चा की गई। हमने स्टार्टअप्स पे बात किया और भी कई सारे आयाम थे जिस पर हम लोगों ने चर्चाएं की, संगठन को कैसे विस्तार किया जाए, प्रखंड स्तर पर अपने जिला अध्यक्षों को और की नियुक्ति कैसे की जाए, महानगर अध्यक्ष को हम लोग अतिशीघ्र मनोनयन करें, इन सब बातों पर विशेष तौर पर चर्चा हुई।
कास्ट शिक्षित होने के बाद भी आज पिछड़ा हुआ है, इसका मुख्य कारण क्या है?
कायस्थ पिछड़ा है ऐसा तो हम लोग नहीं मानते हैं, क्योंकि कायस्थ जहाँ भी है वो अपनी जगह अपने दिमाग का इस्तेमाल करता है। एक पूंजी उसके पास है, उसको भगवान के तरफ से जो पूंजी दी गई है वो उसका माइंड है। और चित्रांश जहाँ भी रहता है वो एक शेर के तरह रहता है। संख्या बल पर हम नहीं जाते हैं, क्योंकि संख्या में अभी हमारे हमारे यहाँ मीटिंग में बातें हुई कि संख्या में शायद हम कम है, लेकिन जंगल में जो शेर होता है वो कम ही होता है, लेकिन शेर हमेशा राज करता है। तो हम लोग भी राज कर रहे हैं, कहीं ना कहीं पिछड़े नहीं हैं, हम नहीं मानते हैं।
आरक्षण आरक्षण की मांग की गई है, इस पर आपका क्या कहना है?
हाँ, आरक्षण की मांग तो मुझे नहीं लगता है कि हम लोगों ने किया है। हम लोग आरक्षण की मांग नहीं करते हैं। हम लोग कभी नहीं चाहते हैं कि सरकार हम लोगों को आरक्षण दे, और हम ये चाहते हैं कि हम आत्मनिर्भर बने और हम लोग ऐसा निर्भर बने कि हम लोग दूसरे को रोजगार दें, न कि हम लोग नौकरी मांगने के लिए सरकार के दरवाजे पर जाएं। हम लोग मोटिवेट कर रहे हैं अपने कायस्थों को, अपने युवाओं को। हमने आज भी युवाओं को मोटिवेट किया है कि हम लोग सरकार के पास नहीं जाएंगे, हम लोग सरकार को आज तक मदद करते आए हैं, आगे भी उनको मदद करेंगे, ये सरकार अच्छी तरह से जान ले।
विगत पाँच वर्षों से आपकी सेवा में अभिमन्यु सिंह चौधरी वेलफेयर ट्रस्ट के तत्वाधान में राहुल गांधी अन्नदान योजना। इस योजना के अंतर्गत जरूरतमंद लोगों को शादी या अन्य सार्वजनिक कार्यों में 25 किलोग्राम चावल, तेल एवं अन्य सामग्रियों से सहयोग दिया जाता है। सेवा का मौका दे महावीर सिंह चौधरी, चास प्रखंड विश्व अध्यक्ष कांग्रेस नेता।